नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है ansh study guru में। मैं हूं आपका दोस्त सनी। दोस्तों, kanpur university से एक नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है और इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है इसी पे आप सभी से डिस्कशन करने वाला हूं। तो दोस्तों, बात करते हैं कि जो आज की नोटिफिकेशन जारी की गई है kanpur university की, उस नोटिफिकेशन में बताया क्या गया है, क्या बताया गया है, इसके बारे में बात करूंगा। जैसे कि सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो स्टूडेंट अभी kanpur university के जो छूटे हुए स्टूडेंट हैं, जो हज़ार दो हज़ार बाईस और तेईस के जो स्टूडेंट के एग्जामिनेशन अभी तक नहीं हुए हैं और उन्होंने एग्जामिनेशन फॉर्म अभी तक अप्लाई नहीं कर पाए हैं, वो स्टूडेंट फटाफट अप्लाई कर लें, उनके लिए एक सुनहरा मौका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नोटिफिकेशन की तरफ और देखते हैं और स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि कौन से कोर्सेज के लिए, कौन से स्टूडेंट के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेंशन है छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर, लिखा गया है विषय सत्र 2022 और 23 हेतु एलएलबी चतुर्थ एवं षष्ठम सेमेस्टर के बीएलएलबी चतुर्थ, षष्ठम, अष्टम एवं दसम सेमेस्टर की परीक्षा हेतु परीक्षा फॉर्म सबमिशन एवं शुल्क जमा करने के लिए ये सूचना जारी की गई है, उसी से रिलेटेड ये सूचना है। बात करते हैं कि यहाँ मेंशन किया गया है, कृपया आदेशानुसार अवगत कराना है कि विश्वविद्यालय सत्र 2022-23 की एलएलबी की जो आपके चतुर्थ और षष्ठम सेमेस्टर के तथा बीएलएलबी के चतुर्थ, षष्ठम और अष्टम और दसम सेमेस्टर के जो आपके भूतपूर्व Back paper से संबंधित छात्र छात्राओं की परीक्षा संपन्न कराई जानी थी, जिसका परीक्षा कार्यक्रम शीघ्र ही जारी किया जाएगा। उक्त परीक्षाओं में सम्मिलित होने के लिए वो सभी स्टूडेंट ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म सबमिट कर लें। उसके लिए कुछ डेट निर्धारण किया गया है, जैसा कि नीचे देख रहे हैं, स्क्रॉल करके स्क्रॉल करके आप भी देख सकते हैं, जैसा कि स्क्रीन पर ओपन है और स्क्रीन पर आप देख भी रहे होंगे। बताया गया है दिनांक 3 अक्टूबर से लेकर 13 अक्टूबर तक बिना शुल्क दिए आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ ही में आपको ये भी बताया जा रहा है कि अगर आपको नहीं पता हो पाता है या किसी कारण से आप छूट गए हैं और 14 अक्टूबर के बाद आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं 14 से 18 अक्टूबर के बीच में, तो आपको ढाई सौ रुपये प्रति छात्र विलंब शुल्क के साथ में जमा करना होगा। साथ ही में अगर 18 अक्टूबर से लेकर 22 अक्टूबर के बीच में करते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये प्रति स्टूडेंट एग्जामिनेशन फॉर्म का विलंब शुल्क देकर आपको सबमिट करना होगा। तो दोस्तों, ये रहा नोटिफिकेशन आपके kanpur university का कि दोस्तों जो स्टूडेंट अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट नहीं कर पाए वो फटाफट कर लें। कौन स्टूडेंट कर सकते हैं? बी एल एल बी के और एल एल बी के जो भी स्टूडेंट हैं वो ऑनलाइन कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए भी बताया गया है कि भूतपूर्व Back paper 2022 और 23 के लिए अगर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप अप्लाई कीजिएगा। आपके एग्ज़ाम डेट शीट बहुत ही जल्द जारी कर दिया गया जिससे कि आप एग्ज़ाम दे सकें। और कोई भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल ansh study guru से जुड़े रहें। धन्यवाद।